नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Utkrisht Tripathi यूट्यूब चैनल पे, जहां पे हम बात करते हैं भारत के हर एक स्टेट के बारे में विस्तार से। तो आइए बिना वक्त गंवाए शुरू करते हैं Arunachal Pradesh के बारे में। Welcome to Arunachal Pradesh. तो सबसे पहले हम इसकी लोकेशन के बारे में देख लेते हैं। ये है Arunachal Pradesh, ठीक है। अगर हम इसकी लोकेशन देखें तो ये पोर्शन आता है भूटान का, ऊपर आता है चाइना, यहाँ पे म्यांमार और नीचे असम, ठीक है। तो अगर हमको इसकी पोजीशन को डिफाइन करना हो कि Arunachal Pradesh की लोकेशन क्या है, तो ये वेस्ट साइड में भूटान से, नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट साइड में चाइना से, ईस्ट साइड में म्यांमार से और साउथ साइड से असम से घिरा हुआ है। Arunachal Pradesh की राजधानी ईटानगर है। तो Arunachal Pradesh में टोटल 16 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ठीक है, जिसमें मेन मेन आपको कौन सा देखना है, तवांग, पापमपेरे, लोहित, दिबंग वैली, वेस्ट सियांग, ये ईस्ट सियांग, इन सब के बारे में आपको देखना है, ठीक है। तो ये जो तवांग है ना, ये तवांग जो है, यहाँ से जब 1962 में इंडो चाइनीज वॉर हुआ था तो चाइनीज ने क्या किया था, ये इसी रास्ते, तवांग के रास्ते ही आसाम तक प्रवेश कर गए थे, ठीक है। चाइना और Arunachal Pradesh, ठीक है, या चाइना और इंडिया के बीच में एक लाइन खींची गई है, ये लाइन आप देख सकते हैं। ये जो लाइन है इसको मैकमोहन लाइन कहते हैं। ये 1914 में सर मैकमोहन द्वारा इंडिया और चाइना के डिस्प्यूट्स या इंडिया और चाइना के बीच में लैंड को डिफाइन करने के लिए मैकमोहन लाइन खींची गई थी। तो ये जो लाइन आप देख रहे हैं ये मैकमोहन लाइन है। यहाँ पे चाइना है, यहाँ पे ये इंडिया का पार्ट है, ठीक है। इसको Arunachal Pradesh को साउथ तिब्बत भी बोला जाता था, ठीक है। तो ये हमारा लोकेशन में ये आगे इधर Arunachal Pradesh, ये चाइना, यहाँ पे तिब्बत है, ठीक है। ये तिब्बत का इलाका है। तो तिब्बत के इलाके पे क्या किया था चाइना ने, इसको अपने अधिकार क्षेत्र में ले लिया था, क्योंकि वहाँ की रहन सहन, वहाँ की संस्कृति चाइना से मिलती जुलती थी, इसलिए चाइना के, चाइना ने तिब्बत को अपने अंडर में ले लिया। ओवरव्यू अगर हम देखें तो ओवरव्यू इसको क्या बोलते हैं, Arunachal Pradesh को हम बोलते हैं लैंड ऑफ राइजिंग सन, ठीक है। हम जानते हैं कि जो सन है, सूरज पूरब से उगता है, पश्चिम में ढल जाता है। तो पृथ्वी की रोटेशन क्या हुई? पृथ्वी कहाँ से कहाँ रोटेट कर रहा है? वेस्ट से ईस्ट में रोटेट कर रहा है, तभी जो सन है वो ईस्ट में उगता, ईस्ट से उगता है और कहाँ गिर जाता है, कहाँ पे ढल जाता है जाके वेस्ट में। तो Arunachal Pradesh को हम क्या बोलते हैं? Land of rising sun. Okay, इसको ऑर्चिड स्टेट ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। ऑर्चिड क्या होता है? ऑर्चिड एक फूल होती है, ठीक है, तो ऑर्चिड स्टेट ऑफ इंडिया भी इसको कहते हैं। यहाँ पे ऑर्चिड काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। ऑर्चिड यहाँ का स्टेट फ्लावर भी है, जो आगे हम बात करेंगे। इसमें टोटल 16 डिस्ट्रिक्ट हैं, ठीक है, मैंने बता दिया इसमें टोटल 16 डिस्ट्रिक्ट हैं। कैपिटल क्या है? ईटानगर है, ठीक है। ईटानगर क्या है? इसकी कैपिटल है। अब ईटानगर का नाम ईटानगर क्यों पड़ा? ईटानगर का नाम ईटानगर इसलिए पड़ा क्योंकि वहाँ पे एक ईटा फोर्ट है। ईटा फोर्ट के नाम पे ही इसका नाम ईटानगर पड़ा। अभी ईटानगर कहाँ पड़ता है? ईटानगर पड़ता है पापम पेरे डिस्ट्रिक्ट में। अब ये पापम पेरे डिस्ट्रिक्ट कहाँ है, आइए देख लेते हैं। तो ये है पापम पेरे डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे इसकी राजधानी, इसकी जो कैपिटल ईटानगर है वो यहाँ पे है, ठीक है। एरिया कितना है Arunachal Pradesh का? 84,000 स्क्वायर किलोमीटर, और ये नॉर्थ ईस्ट के स्टेट में सबसे बड़ा एरिया एक्वायर करता है। तो क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि नॉर्थ ईस्ट में सब सेवन सिस्टर्स जो हमारी है वहाँ पे सबसे बड़ा किस स्टेट का एरिया सबसे बड़ा है? तो Arunachal Pradesh का है। Arunachal Pradesh की जो पॉपुलेशन है वो 1.3 मिलियन और तेरह लाख बयासी हजार छः सौ ग्यारह है, ठीक है। यहाँ पे मैक्सिमम ट्राइब्स रहती हैं। इन हिस्ट्री चूतिया किंग्स, चूतिया कहिए चूतिया कहिए, जो आपको याद करने में आसानी हो, तो ये जो चूतिया किंग्स थे ना, इन्होंने हिस्ट्री में इस Arunachal Pradesh के ऊपर रूल किया था। शुरुआत में Arunachal Pradesh का नाम नेफा था, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी, ठीक है, जिसका नाम बाद में Arunachal Pradesh रख दिया गया। कब? ट्वेंटी, बीस जनवरी 1972 को। स्टेट सिंबल्स के बारे में हम देख लेते हैं। स्टेट सिंबल्स, हर एक स्टेट का स्टेट सिंबल होता है, ठीक। तो Arunachal Pradesh का स्टेट एनिमल कौन है? स्टेट एनिमल है मिथुन, ये याक की एक प्रजाति है, ठीक है। ये है हमारा state animal. Hornbill state bird, orchid state flower, state tree Hollong, ठीक है। तो आज हम इतना ही रहने देते हैं, आगे के पोर्शन में हम अगली वीडियो में कवर करेंगे। So thank you for this and please share and subscribe my channel, क्योंकि यहाँ पे सीखने के लिए बहुत कुछ है। हम ऊपर से शुरू करेंगे नीचे तक, नॉर्थ से साउथ और ईस्ट से ईस्ट से वेस्ट तक हम चलेंगे और हर एक स्टेट के बारे में पूरा अध्ययन करेंगे। तो आगे के लिए बस आज के लिए इतना रहने देते हैं, आगे की वीडियोस आगे आने वाले टाइम में मैं अपलोड कर दूंगा।